हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन को बड़े अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। तो आज हम आपके सामने लेकर आए हैं वैदिक काल के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं और वैदिक काल से जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं वो सभी क्वेश्चन जो हैं, क्या पैटर्न है, किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, लैंग्वेज क्या-क्या होती है क्वेश्चन की, वो हम सब जो है इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। आपको पता है दोस्तों, चैनल पर जो है प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जो है चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट देख सकते हैं, उसमें आपको पुराने सभी वीडियो मिल जाएंगे और इन्हीं से जो है आपके क्वेश्चन बनते हैं। इससे बाहर जो है क्वेश्चन आपका जाने वाला नहीं है, ये चीज़ आपको याद रख लेनी है। तो चलिए देख लेते हैं हमारा वैदिक काल का जो पहला पार्ट है, और इसमें ज़्यादा क्वेश्चन होने की वजह से हमने दो पार्ट में इसको डिवाइड कर दिया है ताकि आपको देखने में भी आसानी हो और आपका ज़्यादा समय भी ना लगे। तो चलिए देख लेते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन जो है क्या हो जाएगा। तो वैदिक काल का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है, आर्य शब्द इंगित करता है। तो आर्य शब्द जो है किसको इंगित करता है, ये चीज़ आपको बतानी है। तो आर्य शब्द का जो अर्थ होता है, सबसे पहले हम आर्य शब्द का अर्थ देखेंगे। तो आर्य शब्द जो है का जो अर्थ होता है वो आपका श्रेष्ठ हो जाएगा, और या फिर इसको जो है कुलीन भी आप कह सकते हैं। कुलीन मतलब जो उच्च कुल में पैदा हुआ हो। जो आर्य शब्द इंगित करता है ये आपका श्रेष्ठ वंश को इंगित करता है। तो पहले का जो है डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। क्लासिकीय संस्कृति में आर्य शब्द का क्या अर्थ हो जाएगा? जो क्लासिकीय संस्कृति है उसमें आर्य शब्द जो है उसका अर्थ क्या होता है? ईश्वर में विश्वास करने वाला, एक वंशानुगत जाति, किसी विशेष धर्म में विश्वास रखने वाला, या एक उत्तम व्यक्ति। पिछले क्वेश्चन में हमने आपको बताया आर्य शब्द का जो अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन, और उसी आधार पर हम कह सकते हैं जो क्लासिक संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ होता है वो हो जाएगा आप एक उत्तम व्यक्ति। एक उत्तम व्यक्ति को जो है आर्य शब्द इंगित करता है। तो दूसरे का जो है डी जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। सबसे पुराना वेद कौन सा है? आपको बताना है सबसे पुराना वेद कौन सा हो जाएगा, यजुर्वेद, ऋग्वेद, सामवेद या अथर्ववेद। और ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ आपसे पूछा गया है ये चीज़ आप देख सकते हैं। और सारे क्वेश्चन जो हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाने वाला है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पुराना वेद जो है ये आपका ऋग्वेद हो जाएगा। चार वेद हैं आपके, और चारों वेदों में जो सबसे पुराना वेद है ये आपका ऋग्वेद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं।
त्रयी नाम है, तो त्रयी नाम किसको कहा गया है? तीन वेदों का, धर्म संघ युद्ध का, हिंदू धर्म के तीन देवताओं का, या फिर तीन मौसमों का। तो आपको बताना है त्रयी जो है किसको कहा जाता है। तो त्रयी जो है ये आपका तीन वेदों को कहा जाता है। जो तीन वेद हैं आपके, और तीन वेद कौन-कौन से हैं? तो सबसे पहले आपका ऋग्वेद हो जाएगा, तो आप इसको ऋग्वेद को आर से याद रख सकते हैं। दूसरा यजुर्वेद हो जाएगा, ऐसे आप याद रख सकते हैं। और तीसरा जो है आपका सामवेद हो जाएगा। और फोर्थ जो है आपका अथर्ववेद होता है, तो अथर्ववेद जो है ये आपका त्रयी में शामिल नहीं होता है। चार वेद आपको इस तरह से याद रखने हैं और इसमें से आपको एक को हटा देना है। तो आपका जो है आर वाई एस जो है ये आपका त्रयी नाम जो है, और ये तीन वेद जो हैं त्रयी में शामिल हो जाएंगे। आर वाई एस यानी ऋग्वेद, यजुर्वेद और आपका सामवेद। अथर्ववेद जो है इसमें नहीं आता है। ठीक है, इतनी बात आपको याद रख लेनी है। जो त्रयी नाम है ये आपका तीनों वेदों को कहा जाता है। और क्वेश्चन नंबर फोर देख, क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव हो जाएगा आपका, किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है? ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, सामवेद में या फिर आपका यजुर्वेद में? तो सबसे पहले आपको जानना है वर्ण शब्द किसको कहा जाता है। वर्ण शब्द जो है किसको कहा जाता है, वर्ण शब्द का अर्थ क्या है, ये चीज़ आपको पता कर लेनी है। तो वर्ण का जो है अर्थ है आपका, ये हो जाएगा आपका रंग। वर्ण को रंग भी कहा जाता है। और वर्ण जो है ये आपको कहाँ उपयोग हुआ था, तो जो है आर्यों को जो है आर्य और दास, जो आपके वैदिक काल में एक आर्य होते थे और एक आपके दास होते थे। तो आर्यों को तो आपका गौर वर्ण कहा जाता था, गौर वर्ण कहा जाता था, और दासों को आपका, दासों को जो है कृष्ण वर्ण कहा जाता था। तो वहाँ से जो है वर्ण की शुरुआत हुई है। तो आर्यों के लिए गौर वर्ण क्योंकि वो गोरे होते थे, और दासों के लिए कृष्ण वर्ण क्योंकि वो गुलाम होते थे और काले होते थे। ठीक है, इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। तो वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का जो सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है ये आपका मिलता है ऋग्वेद में। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः पाया जाता है। जो पुरुष सूक्त है ये आपका किससे संबंधित है और किस में पाया जाता है? अथर्ववेद में, सामवेद में, ऋग्वेद में या आपका मनुस्मृति में। आपको बताना है पुरुष सूक्त जो है किस में पाया जाता है और ये वर्ण व्यवस्था से संबंधित है। पुरुष सूक्त का जो वर्णन मिलता है आपका ऋग्वेद में मिल जाएगा। और ऋग्वेद के जो दसवें मंडल में ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त का उल्लेख आपको मिल जाएगा। इतनी बात आपको इससे याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। सुमेलित आपको करना है अथर्ववेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद या सामवेद, ये जो हैं किस किस से संबंधित हैं। तो सबसे पहले अथर्ववेद को देख लेते हैं। जो अथर्ववेद है आपका, ये आपका औषधियों से संबंधित हो जाएगा। ऋग्वेद आपका जो ऋषि होते हैं ये आपका ईश्वर की महिमा से संबंधित हो जाएगा। इसमें ऋषि आ रहा है तो ऋषि किससे संबंधित होते हैं, वो आपके ईश्वर की महिमा से संबंधित हो जाए। यजुर्वेद यानी जिसमें यज्ञ की बात होती है तो यज्ञ में जो है बलि दी जाती है, इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। और स से सामवेद और स से आपका संगीत, तो आपका ए का तीन, तो ए का तीन आपका मिल जाएगा, इसमें मिल जाएगा और आपका इसमें मिल जाएगा। और बी का एक, तो बी का एक आपका ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सात का जो है ए जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देख लेते हैं और सेम पैटर्न का क्वेश्चन है और ये जो है आपसे पूछा गया है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, नीचे दिए कूट की सहायता से सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो ऋग्वेद जो है ये किससे संबंधित है, अभी आपको बता दिया था। जो ऋग्वेद है आपका, ये आपका स्रोत और प्रार्थनाओं से संबंधित हो जाएगा, क्योंकि जो ऋषि होते हैं वो आपके प्रार्थनाएं करते रहते हैं। यजुर्वेद की बात करते हैं तो यजुर्वेद में यज्ञ होते हैं और यज्ञ में जो है आपके कर्मकांड होते हैं। सामवेद जो है ये आपका संगीत से संबंधित हो जाएगा और अथर्ववेद जो है इसमें आपका तंत्र मंत्र और वशीकरण का जिक्र मिलता है। तो आपका ए का चार, तो ए का चार आपका यहाँ मिल जाएगा और आपका यहाँ मिल जाएगा। इसके बाद बी का दो, तो बी का दो आपका केवल ए में मिल जाएगा। तो आठ, क्वेश्चन नंबर आठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा आपका ए। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। निम्नलिखित चार वेदों में किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन मिलता है? ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपके इंपॉर्टेंट हैं, ये चीज़ आपको देख लेनी है, इससे बाहर आपका क्वेश्चन जाने वाला नहीं है। तो आपको बताना है चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन मिलता है, ऋग्वेद में, यजुर्वेद में, अथर्ववेद में या फिर आपका सामवेद में। तो क्वेश्चन नंबर नौ का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अथर्ववेद। जो आपका अथर्ववेद है इसमें जो है जादुई माया और वशीकरण का वर्णन मिलता है। क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं। ऋग्वेद में ये आपका ऋचाएं हैं दोस्तों, ये आपका गलत लिखा हुआ है, तो ये ऋचाएं नहीं है, इसमें आपका हो जाएगा सूक्त।
जो आपके ऋग्वेद में इतने सूक्त हैं, आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपके जो ऋग्वेद में ये आपके 1028 सूक्त हो जाएंगे। और अगर इसमें श्लोक की बात करते हैं, जो श्लोक होते हैं ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि आपके ऋग्वेद में कितने श्लोक हैं, तो आपके श्लोक हो जाएंगे 10,552। जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद में आपके सूक्त कितने हो जाएंगे? 1028। ऋग्वेद में श्लोक कितने हो जाएंगे? 10,552। ये चीज़ आपको याद रखनी है। ऋग्वेद है, ये आपसे क्वेश्चन जो है ro ARO की परीक्षा में पूछा गया है और इसी तरह के क्वेश्चन जो है आने वाली परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगे। आपसे पूछा गया है ऋग्वेद क्या है, स्रोतों का संकलन है, कथाओं का संकलन है, शब्दों का संकलन है या फिर आपका युद्ध का संकलन है। तो ऋग्वेद जो हो जाएगा ये आपका स्रोतों का संकलन हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 देख लेते हैं। आपसे पूछा गया है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कूट का मिलान करके सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो आपसे पूछा गया है ऋग्वेद जो है किससे संबंधित हो जाएगा, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, ये जो है आपके किस किस से संबंधित हो जाएंगे। सबसे पहले हम ऋग्वेद की बात करते हैं। तो ऋग्वेद जो है ये आपका ऐतरेय से संबंधित हो जाएगा। सामवेद जो है ये आपका पंचविश से संबंधित हो जाएगा। अथर्ववेद जो है ये आपका गोपथ से संबंधित हो जाएगा और आपका जो यजुर्वेद है ये आपका शतपथ से संबंधित हो जाएगा। और ये जो है आपको याद रखने हैं, इससे क्वेश्चन जो है हर बार परीक्षा में बनता ही बनता है, एक क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिल जाएगा। तो ए का आपका तीन और ए का आपका तीन जो है ये आपका दिया हुआ है सी में, ए का तीन, बी का चार, सी का एक और आपका डी का दो हो जाएगा। तो बारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद में संबंधित है? ऋग्वेद में कौन सा ग्रंथ संबंधित है ये आपको बताना है। तो अभी हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में देखा है ऋग्वेद से जो है ये आपका ऐतरेय जो है ये संबंधित हो जाएगा। शतपथ ब्राह्मण ये आपका यजुर्वेद से संबंधित है और गोपथ जो है ये आपका अथर्ववेद से संबंधित है। तो तेरह का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आपका परीक्षा में पूछा गया है। गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है ये आपको बताना है। यजुर्वेद से, ऋग्वेद से, अथर्ववेद से या फिर आपका सामवेद से। तो गोपथ आपका संबंधित हो जाएगा, ये आपका संबंधित हो जाएगा अथर्ववेद से। फोर्टीन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी।
और क्वेश्चन नंबर 15 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है? जो शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है ये आपकी हो जाएगी वाजसनेयी। जो वाजसनेयी है ये आपकी शुक्ल यजुर्वेद की संहिता हो जाएगी। और अगर वाजसनेयी से और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपसे पूछा जाएगा वाजसनेयी जो है ये आपकी पद शैली में लिखी गई है। जो आपकी वाजसनेयी है, जो आपकी वाजसनेयी है ये आपकी पद शैली में जो है लिखी गई है। ये भी आपको याद रखना है। आपसे पूछा जाएगा पद शैली में कौन लिखी गई है, तो जो आपकी वाजसनेयी है ये आपकी पद शैली में लिखी गई है। पंद्रह का आपका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लेते हैं। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? ये क्वेश्चन जो है ट्रेंडिंग है और बार बार आपकी परीक्षा में पूछा जाता है और इसी तरह से पूछा जाता है। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। जो ऋग्वेद का नौवां मंडल है ये आपका पूरी तरह से सोम को समर्पित है। जो ऋग्वेद का ये नौवां मंडल है इसमें आपके कितने सूक्त हो जाएंगे, तो इसमें आपके जो हैं एक सौ चौदह सूक्त हो जाएंगे। ये भी आपको याद रखना है। तो आपका सोलह का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लेते हैं। ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? इंद्र और उनका हाथी, उर्वशी और एवं स्वर्ग, पौधे और जड़ी बूटियों से संबंधित देवतागण, सोम और इस पेपर नामांकित देवता। आपको बताना है सत्रह का जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो ऋग्वेद का नौवां मंडल है ये आपका सोम और इस पेपर नामांकित देवता को समर्पित है। सत्रह का आपका डी जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देख लेते हैं। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है। तो यज्ञ संबंधी जो विधि विधान है किस से पता चलता है? ऋग्वेद से, सामवेद से, ब्राह्मण ग्रंथों से या फिर आपका यजुर्वेद से। ऋग्वेद में आपका स्रोत और प्रार्थनाओं का पता चलता है, स्रोत और प्रार्थनाओं का पता चलता है। सामवेद में संगीत का पता चलता है, जो आपका संगीत है उसका पता चलता है। जो आपके यज्ञ संबंधी विधि विधान है उनका पता जो है आपका यजुर्वेद से चलता है। तो आपका अट्ठारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? यजुर्वेद का, सामवेद का, अथर्ववेद का या फिर आपका इनमें से कोई नहीं। तो जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद पर आधारित जो संकलन है ये मिल जाएगा आपका सामवेद का। जो आपका सामवेद का संकलन है ये आपका ऋग्वेद पर आधारित है। आपका जो है उन्नीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। और सामवेद में कितनी ऋचाएं हैं ये भी आपको याद रखना है। तो सामवेद में आपकी अट्ठारह सौ पिछहत्तर ऋचाएं हैं। ठीक है, इतनी बात भी आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं।
ट्वेंटी, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचनल के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? तक्षशिला से, अतरंजी खेड़ा से, कौशाम्बी से या फिर आपका हस्तिनापुर से। क्वेश्चन आपके इसी तरह के पूछे जाते हैं और UPPCS जो है इसी तरह के डीप क्वेश्चन आपसे पूछता है। क्वेश्चन नंबर बीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अतरंजी खेड़ा। और जो अतरंजी खेड़ा है दोस्तों, अतरंजी खेड़ा से क्या-क्या मिला है? अतरंजी खेड़ा से लौह धातु मिली है, ये आपकी लौह धातु मिली है अतरंजी खेड़ा से। और आपका धातु शोधन में जो प्रयुक्त होने वाली भट्टियां हैं, जो आपकी लोहे को गलाकर जो है उसको दोबारा उपयोग लाने हेतु बनाया जाता था, उसकी जो है भट्टियां भी वहाँ से देखने को मिली हैं। ये बात भी आपको याद रखनी है। यानी कि आप कह सकते हैं कि जो लोहा गलाने वाली जो भट्टियां थी उनके जो प्रमाण हैं ये भी आपके अतरंजी खेड़ा से मिले हैं। तो बीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। और अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे Telegram चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं ट्वेंटी वन। उपनिषद पुस्तकें हैं। उपनिषद जो पुस्तकें हैं ये आपकी किस पर आधारित हैं? धर्म पर आधारित हैं, योग पर आधारित हैं, विधि पर आधारित हैं या फिर आपका दर्शन पर आधारित हैं। तो इक्कीस का जो है करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो इक्कीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका दर्शन पर आधारित हैं। जो उपनिषद पुस्तकें हैं ये आपकी दर्शन पर आधारित हैं। और उपनिषद को और क्या कहा जाता है ये भी आपको बताना है। आपसे पूछ लिया जाता है कि उपनिषद को और क्या कहा जाता है, तो उपनिषद को जो है वेदांत कहा जाता है। उपनिषदों को वेदांत भी कहा जाता है। तो इक्कीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं। उपनिषदों का मुख्य विषय क्या है? उपनिषदों का जो मुख्य विषय है वो क्या है? क्वेश्चन एक ही है दोस्तों, केवल लैंग्वेज बदल के उसको दिया जाता है। तो उपनिषदों का जो मुख्य विषय है सामाजिक व्यवस्था हो जाएगा, दर्शन हो जाएगा, विधि हो जाएगा या फिर आपका राज्य हो जाएगा। और ये कहाँ क्वेश्चन पूछा गया है? ये आपका लोअर में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बाईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो उपनिषद है आपका, ये आपका इसका जो मुख्य विषय है वो आपका दर्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? जो मोक्ष की चर्चा है ये आपकी किसमें मिलती है? तो मोक्ष की चर्चा जो है ये आपकी उपनिषद में मिलती है। और एक चीज़ जो आप और आपको याद रख लेनी है, जो हमारे वेद हैं, जो हमारे चारों वेद हैं, इन वेदों में कहीं भी जो है मोक्ष का नाम नहीं देखने को मिलता है। ठीक है, जो मोक्ष का जो है प्रमाण जो है वेदों के अंदर देखने को आपको नहीं मिलेगा। और मोक्ष का जो चर्चा है कि केवल आपकी उपनिषद में देखने को मिलती है। इतनी बात भी आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर तेईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका डी। और क्वेश्चन नंबर चौबीस देख लेते हैं।
अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का जो संवाद है किस उपनिषद में प्राप्त होता है? बृहदारण्यक उपनिषद में, छांदोग्य उपनिषद में, कठोपनिषद में या फिर आपका केन उपनिषद में। तो जो आपका अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का जो संवाद है ये आपका मिलता है कठोपनिषद में। क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। जो आपका यम ने नचिकेता को क्या उपदेश दिया था? तो इन्होंने उपदेश दिया था आत्मा के बारे में। अब इन्होंने कहा था ये जो आत्मा है, ना आत्मा, ना इस आत्मा का कभी जन्म होता है और ना इसकी कभी मृत्यु होती है। यह जो है अजन्मा है। आत्मा को क्या कहा गया है? आत्मा को अजन्मा कहा गया है। और इन्होंने कहा है कि आत्मा का जो है कभी जन्म नहीं होता है और ना ही कभी आत्मा मरती है। ये जो है अजन्मा है और नित्य जो है शाश्वत है और जो सत्य है वो केवल आत्मा ही है। ये भी बात आपसी कही गई थी और इतनी बात जो है यम ने नचिकेता से कही थी और इसका जो प्रमाण है ये आपका कठोपनिषद में मिलता है। तो आपका जो 24 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। नचिकेता आख्यान का उल्लेख मिलता है। जो नचिकेता आख्यान है उसका जो उल्लेख है अथर्ववेद में मिलेगा, शतपथ ब्राह्मण में मिलेगा, कठोपनिषद में मिलेगा या आपका बृहदारण्यक उपनिषद में मिल जाएगा। तो नचिकेता आख्यान का जो उल्लेख है ये आपका कठोपनिषद में मिल जाएगा। और इससे पहले वाला क्वेश्चन भी इसी तरह का था, केवल आपसे क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज करके आपको दे दिया गया है। 25 का जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे। तो जो अश्वपति हैं ये आपके कहाँ के शासक थे? काशी के, केकय के, पांचाल के या फिर आपका विदेह के। तो काशी के राजा कौन थे? तो काशी के राजा हो जाएंगे दोस्तों ये थे आपके अजात शत्रु। जो आपके अजात शत्रु थे ये आपके काशी के राजा थे। पांचाल के राजा कौन थे? आपके पांचाल के राजा, पांचाल के राजा थे आपके प्रवाहन जाबाली, ये आपके पांचाली के राजा थे। कैकेय के राजा कौन थे? तो कैकेय के राजा हो जाएंगे आपके अश्वपति। जो आपके अश्वपति हैं ये आपके कैकेय के राजा थे। और आपका विदेह की बात करते हैं तो विदेह के राजा कौन थे? जो आपका विदेह है तो विदेह के राजा कौन थे? तो विदेह के राजा थे आपके राजा जनक। जो आपके जनक हैं ये आपके विदेह के राजा थे। आपने सबके जो है राजा देख लिए हैं। तो आपका जो है करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो जो अश्वपति है ये आपके कहाँ के राजा थे? तो ये आपके कैकेय के राजा थे। 26 का जो है बी करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। इस तरह के क्वेश्चन भी जो आपसे डीप पूछे जाते हैं और ये आपको याद रखने पड़ते हैं। निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा हो जाएगा? वैदिक साहित्य का सही क्रम आपको बताना है और ये जो है आपको इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, इसको याद रखने का और कोई तरीका नहीं है, या फिर इसकी आप कोई छोटी सी ट्रिक बना सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सबसे पहले वैदिक संहिता आ जाएंगी, फिर आपका ब्राह्मण आ जाएगा, उसके बाद आरण्यक आ जाएगा और उसके बाद आपका उपनिषद आ जाएगा। तो 27 का जो करेक्ट आंसर है ये हो जाएगा आपका ए, वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। क्वेश्चन नंबर 28 देख लेते हैं। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। जो आपकी आरंभिक वैदिक साहित्य है उसमें सर्वाधिक वर्णित नदी है, ये आपकी कौन सी है? सिंधु नदी है, सतुद्री है, सरस्वती है या फिर आपकी गंगा है। 28 का आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो जो आपका आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी जो है ये आपकी हो जाएगी सिंधु नदी। और सिंधु नदी को जो है ऋग्वैदिक काल में सर्वाधिक महत्व जो है दिया जाता था और इसी कारण जो है इसका जो है सर्वाधिक बार जो है प्रयोग ऋग्वेद में हुआ है। आपसे पूछा जाएगा ऋग्वेद में जो है सर्वाधिक बार किस नदी का वर्णन हुआ है, तो ये आपका सिंधु नदी का वर्णन हुआ है। इतनी बात जो है आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 29। वैदिक नदी अस्कनी की पहचान निम्नांकित नदियों में से किस एक के साथ की जाती है? जो अस्कनी की पहचान है वो आपकी किसके नाम के साथ की जाती है? ब्यास के साथ, रावी के साथ, चिनाब के साथ या फिर आपका झेलम के साथ। आपसे साफ साफ पूछा गया है कि अस्कनी को जो है क्या कहा जाता है। वैदिक नदी अस्कनी को क्या कहा जाता है? तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चिनाब। अस्कनी को जो है चिनाब कहा जाता है। और 29 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर 30 देख लेते हैं। ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? आपको बताना है ऋग्वेद में जो निम्नांकित नदी दी गई हैं उनका उल्लेख जो है अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है। अस्कनी है, परुष्णी है, कुंभा और कुर्मू है या फिर आपका विपाशा या शतुद्री है। क्वेश्चन आपका पूछा गया है, आपको बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन ही जो हैं आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो क्वेश्चन नंबर 30 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका कुंभा और कुर्मू। और ये कुंभा और कुर्मू जो है ये आपकी अफगानिस्तान में बहती हैं। ये आपकी कहाँ बहती हैं? ये आपकी जो है अफगानिस्तान में बहती हैं। इतनी बात भी आपको इससे याद रख लेनी है। और क्वेश्चन नंबर 30 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 31 देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है आपका, वैदिक नदी कुंभा का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? वैदिक नदी कुंभा का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? अफगानिस्तान में, चीनी तुर्किस्तान में, कश्मीर में या फिर आपका पंजाब में? आपको बताना है जो वैदिक नदी कुंभा है इसका जो स्थान कहाँ है। तो ये आपकी हो जाएगी अफगानिस्तान में। पिछले क्वेश्चन में हमने इसको आपको बता दिया था। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं थर्टी टू। थर्टी टू की बात करते हैं। इस तरह के क्वेश्चन भी जो है लेंथी क्वेश्चन भी आपसे सूची एक और सूची दो के क्वेश्चन भी आपको काफ़ी सारे उसमें देखने को मिलते हैं। इस तरह के क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस कर लेनी है। तो सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है, सुमेलित करना है और सूचियों के नीचे दिए कूट को सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो सबसे पहले आपको वैदिक नदियाँ दी गई हैं और आपके जो आधुनिक नाम हैं वो भी आपको दिए गए हैं। तो सबसे पहले कुंभा की बात करते हैं। तो कुंभा का जो आधुनिक आधुनिक नाम है वो आपका क्या हो जाएगा? कुंभा का आपको आधुनिक नाम बताना है। तो कुंभा का जो है आधुनिक नाम हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका काबुल। और काबुल कहाँ है? ये आपकी अफगानिस्तान में। परुष्णी की बात करते हैं, ये आपका रावी नदी हो जाएगा। जो परुष्णी का नाम है ये आपका रावी हो जाएगा। और सदा नीरा, जिसमें सदा नीर रहता है, ये आपकी गंडक हो जाएगी। और जो सतुद्री है ये आपकी सतलज हो जाएगी। तो आपका ए का दो, तो ए का दो केवल एक ही ऑप्शन में मिल रहा है, और बी का तीन हो जाएगा, और सी का एक हो जाएगा, और डी का आपका फोर हो जाएगा। तो बत्तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी। इस तरह के क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस कर लेनी है। और क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। महाभारत काल में महानदी का क्या नाम था? जो महाभारत काल है उसमें महानदी का क्या नाम था? कावेरी था, ताप्ती था, महानंदा या फिर आपका गंगा। और पांचवा क्वेश्चन आप, पांचवा ऑप्शन आपसे दिया गया है, इनमें से कोई नहीं। तो महाभारत काल में जो है, महाभारत काल में महानदी का जो नाम था इनमें से कोई नहीं था। आपका ई जो है करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन बनता है, अगर इनमें से कोई नहीं था तो महाभारत काल में महानदी का क्या नाम था? तो जो महानदी का नाम था महाभारत काल में वो था आपका, तो जो महानदी का नाम था ये था आपका चित्रोत्पला। चित्रोत्पला ये आपका जो है महानदी का नाम था महाभारत काल में। ठीक है, इतनी बात आपको इससे याद रखनी है। इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं थर्टी फोर। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा उत्तर वैदिक काल पोस्ट वैदिक में प्रचलित हुई थी? आपको बताना है इनमें से कौन सी जो है प्रथा आपकी उत्तर वैदिक काल में प्रचलित हुई थी। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ब्राह्मण, गृहस्थाश्रय, वानप्रस्थ या संन्यास और इंद्र, सूर्य, रुद्र और मारुत। तो ये तो दोस्तों आपके गलत हो जाएंगे, इस तरह की तो कोई व्यवस्था थी नहीं और इस तरह की भी कोई व्यवस्था जो है नहीं थी। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले आपका एक जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। धर्म, सबसे पहले धर्म होता था उनके लिए, उसके बाद अर्थ, काम और मोक्ष। तो आपका जो है थर्टी फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ए। और क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देख लेते हैं। थर्टी फाइव हो जाएगा हमारा, धर्म तथा ऋत भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यता के एक केंद्रीय विचार की चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो पहला जो पॉइंट है वो आपका हो जाएगा, धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों का संकलन था। दूसरा पॉइंट हो जाएगा, ऋत मूल रूप ऋत मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसके अंतर्गत सारे तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था। आपको डीप क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन की आपको जो है प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे एक दो क्वेश्चन इस तरह के आपसे पूछे जाएंगे। तो पैंतीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका जो इसमें आपका पहला दिया हुआ है ये आपका सही हो जाएगा। धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत जो कर्तव्य थे उनकी संकल्पना था, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। और दूसरा भी आपका करेक्ट हो जाएगा, ऋत जो है मूलभूत नैतिक विधान था, जो ऋत था वो आपका मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसमें अंतर्निहित जो सारे तत्व थे उनके क्रियाकलापों को संचालित करता था। ये चीज़ आपको इससे याद रखनी है। तो आपका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पैंतीस का आपका सी जो है करेक्ट हो जाएगा, दोनों इसके सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देख लेते हैं। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋत का अर्थ है। देखिए को दोस्तों उसी से रिलेटेड जो है क्वेश्चन आ गया है। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋत का जो अर्थ होता है प्राकृतिक नियम हो जाएगा, कृत्रिम नियम हो जाएगा, मानवीय नियम हो जाएगा, सामाजिक नियम हो जाएगा, या आपका इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो है थर्टी सिक्स का आपको जो है आंसर बताना है। तो जो थर्टी सिक्स का आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका प्राकृतिक नियम। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋत का जो अर्थ होता है ये होता है आपका प्राकृतिक नियम। जो हमारा ऋग्वेद है उसमें हमें धर्म के अतिरिक्त दूसरा शब्द जो है ऋत मिलता है, ठीक है। ये चीज़ हमने आपको पिछले क्वेश्चन में बता दी है। और सभी देवताओं का जो संबंध है वो आपका ऋत से है, ठीक है। और ऋग्वेद में जो इसका वर्णन है और ऋत की जो उत्पत्ति है ये मानी गई है जिस समय से सृष्टि की उत्पत्ति हुई है, जिस समय सृष्टि की उत्पत्ति हुई है उस समय जो है ऋत का संबंध माना जाता है। ऋत की जो उत्पत्ति है जिस समय सृष्टि की उत्पत्ति हुई है उस समय से जो है ऋत की उत्पत्ति भी मानी जाती है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए।
और क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देख लेते हैं। निम्नलिखित वैदिक देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना जाता था? अग्नि को, बृहस्पति को, घोष को या फिर आपका इंद्र को? जो थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बृहस्पति। जो बृहस्पति हैं, बृहस्पति को वैदिक देवताओं का पुरोहित माना जाता था। ठीक है, थर्टी सेवन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी। और थर्टी एट क्वेश्चन नंबर की बात कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? तो लोपमुद्रा हो जाएगी, गार्गी हो जाएगी, लीलावती हो जाएगी या फिर आपका सावित्री हो जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? तो सबसे पहले वेद मंत्रों की जो रचना की थी यह आपकी लोपामुद्रा ने की थी। वैदिक साहित्य में लोपामुद्रा के अलावा भी और भी जो है विदुषियाँ का उल्लेख मिलता है, जिनमें सबसे पहले तो आपकी लोपामुद्रा है, इसके बाद आपको और मिल जाएंगी जिसमें अपाला मिल जाएगी, आपको अपाला मिल जाएगी। अपाला के बाद आपकी घोषा भी जो है वैदिक काल से संबंधित है। घोषा के बाद आपको विश्व धारा मिल जाएगी जो आपकी विश्व वारा थी, यह भी आपकी इससे संबंधित है, और आपकी लोपामुद्रा भी हो जाएगी। तो निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? वो लोपमुद्रा थी। और उसी काल में जो है लोपमुद्रा के अलावा और भी अन्य विदुषी स्त्रियां जो है वहाँ थी। और ये लोपामुद्रा कौन थी दोस्तों? जो लोपामुद्रा है आपकी, ये आपकी ऋषि अगस्त की पत्नी थी। जो आपके ऋषि अगस्त थे, ऋषि अगस्त की पत्नी, ठीक है, ऋषि अगस्त की पत्नी कौन थी? आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए ऋषि अगस्त की पत्नी कौन थी, तो आपकी लोपामुद्रा थी। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था। जो निष्क शब्द है इसका जो प्रयोग है एक आभूषण के लिए होता था, किंतु परवर्ती काल में उसका प्रयोग इस अर्थ में नहीं होता है। तो परवर्ती काल में उसको का जो प्रयोग है किस अर्थ में हो रहा है? शस्त्र के, औजार के रूप में, लिपि के रूप में या फिर आपका सिक्का के रूप में। तो जो निष्क है ये आपका एक आभूषण है, ये बात आपको पता लगानी है। और निष्क जो है आभूषण तो है, लेकिन आभूषण जो है कहाँ पहनने का है ये भी आपको पता लगाना है कि निष्क जो है अगर आभूषण है तो आभूषण जो है पैरों में पहना जाता है, हाथों में पहना जाता है, गले में पहना जाता है या फिर आपका कानों में पहना जाता है। इस तरह से भी जो है क्वेश्चन बनता है। तो सबसे पहले हम इसका आंसर देख लेते हैं। परवर्ती काल में इसका उपयोग जो है किस अर्थ में हुआ है? तो परवर्ती काल में जो है इसका अर्थ जो है सिक्का के रूप में हुआ है। तो परवर्ती काल में जो निष्क को सिक्का कहा जाता था। और जो है निष्क को आभूषण कौन सा था? जो आपका गले का हार होता है उसको जो है निष्क कहा जाता था।
चलिए दोस्तों देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या हो जाएगा। ऋग्वेद काल में निष्क किस अंग का आभूषण था? ये भी क्वेश्चन आपसे बनता है। इस तरह के क्वेश्चन भी जो है आपसे पूछे जाते हैं। तो आपसे पूछा गया है ऋग्वैदिक काल में निष्क जो है किस अंग का आभूषण था? कान का था, गले का था, बाहु का था या फिर आपका कलाई का था? तो ये जो हो जाएगा आपका गले का हार का था। जो आपका निष्क है ये आपका गले का आभूषण था और गले में पहने जाने वाला जो हार होता है ये जो है उसको जो है निष्क कहा जाता था। और निष्क जो है ये एक सोने का जो है होता था। जो आपका सोने का हार है ये आपका निष्क कहलाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 41 और लगभग 50 के आसपास इसमें क्वेश्चन है और दूसरी वीडियो में भी आपको 50 के आसपास क्वेश्चन मिल जाएंगे। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इससे बाहर क्वेश्चन कभी भी जाने वाला नहीं है। प्राचीन भारत में निशागा जाने जाते थे। तो प्राचीन भारत में जो है निशाका किसने जाने जाते थे? स्वर्ण आभूषण, गाय, तांबे के सिक्के या फिर आपका चांदी के सिक्के। तो 41 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका जो स्वर्ण आभूषण थे इनको जो है निशाका कहा जाता था। और प्राचीन भारत में निष्क जो है मूल रूप से गले में पहनाए जाने वाले एक सोने का आभूषण था। जो निष्क होता था उसको जो है गले में पहनने वाला एक आभूषण था और जिसे निष्क ग्रीवा भी कहा जाता। निष्क ग्रीवा यानी वही आप कह सकते हैं जो गले में पहनने वाला हार है तो उसको जो है निष्क ग्रीवा भी आप कह सकते हैं। निष्क ग्रीवा ये आपका निष्क ग्रीवा ये भी आप कह सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 41 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ए। और क्वेश्चन नंबर 42 देख लेते हैं। बोगजगोई महत्वपूर्ण है क्योंकि जो बोगजगोई है ये एक अभिलेख है, एक जगह भी है, तो ये आपकी क्या है, क्यों महत्वपूर्ण है, ये हम देख लेते हैं। यह मध्य एशिया एवं तिब्बत के मध्य एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था और यहाँ से प्राप्त अभिलेखों में वैदिक देवताओं का नामोल्लेख मिलता है। वेद के मूल ग्रंथों की रचना यहाँ से हुई है या फिर आपका उपरोक्त में से कोई नहीं। आपको बताना है जो बोगजगोई है वो महत्वपूर्ण है, क्यों महत्वपूर्ण है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी। यहाँ से जो है प्राप्त अभिलेखों में वैदिक देवताओं का नामोल्लेख मिलता है। जो एशिया माइनर है दोस्तों, जो आपका एशिया माइनर है जहाँ अफगानिस्तान और इंडिया की जो सीमा मिलती है और इसको जो है जहाँ आपका काराकोरम दर्रा भी है, ये भी आपको देखना है। काराकोरम दर्रे पे जो है एशिया माइनर है और वहाँ से जो है बोगजगोई से चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के अभिलेख जो है ऋग्वेद और जिनमें जो है ऋग्वेद काल के देवताओं का नाम का उल्लेख मिलता है।
और ऋग्वेद काल के जो देवता थे वो कौन कौन से थे, ये भी बात आपको याद रखनी है। तो उनमें आपको सबसे पहले इंद्र मिल जाएंगे। कौन कौन से देवता थे? इंद्र थे। इंद्र के बाद आपके वरुण थे, ये, ये भी आपके ऋग्वैदिक काल के देवता हैं। और एक आपके मित्र नाम से भी मिल जाएंगे। और लास्ट जो है ये आपका नासत्य एक देवता थे, ये भी आपको मिल जाएंगे, नासत्य। ठीक है, ये बात भी आपको याद रखनी है। तो जो यहाँ से जो प्राप्त अभिलेख है उनमें वैदिक देवताओं का उल्लेख मिलता है। और वैदिक देवता कौन कौन से थे आपने देख लिया, इंद्र है, वरुण है, मित्र है और आपका नासित्य है। ठीक है, और बोगसगोई से एक चीज़ और आपको याद रखनी है, जो बोगसगोई है और यहाँ से जो है वैदिक आर्य ईरान से होकर जो है भारत आए थे, इतनी बात भी आपको इससे याद रखनी है। जो आपका ईरान से होकर जो भारत आए थे आर्य, वो आपके बोगसगोई से ही होकर आए थे। चलिए दोस्तों, आपका बयालीस का जो करेक्ट आंसर है ये हो जाएगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर 43 देख लेते हैं। निम्नलिखित अभिलेखों में कौन सा ईरान से भारत में आए आने का, निम्नलिखित में से निम्नलिखित अभिलेखों में कौन सा ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? आपसे वही क्वेश्चन पूछा गया है। मानसेहरा है, शाहबाजगढ़ी है, बोगसगोई है या फिर आपका जूनागढ़ है। तो ये आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा आपका बोगसगोई। जो आपका बोगसगोई है ये जो है ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है। तो 43 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। और क्वेश्चन नंबर 44 देख लेते हैं। चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन है वह प्राप्त हुआ है। तो कहाँ से प्राप्त हुआ है? क्वेश्चन एक है दोस्तों, और वो आपसे जो है घुमा फिरा कर जो है उसको पूछा जा रहा है। तो एक बटाना से हुआ है, बोगसगोई से हुआ है, बेबीलोन से या फिर आपका बिसोटुन से। जो आपकी चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जो है वो जिसमें, तो जो आपका चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन है वो आपका मिला है बोगसगोई से। तो 44 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी। और क्वेश्चन नंबर जो है 45 देख लेते हैं। निम्नलिखित में किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है? जो आर्यों के आदि देश हैं उसके बारे में किसने लिखा है? शंकराचार्य ने लिखा है, एनी बेसेंट ने लिखा है, विवेकानंद ने या फिर आपका बाल गंगाधर तिलक ने। तो आर्यों के आदि देश के बारे में जो है ये आपका बाल गंगाधर तिलक ने लिखा है। और तिलक के इस कथन को जो है इतिहासकार सही नहीं मानते हैं। ठीक है, जो बाल गंगाधर तिलक है और तिलक का जो मत है, तिलक ने कहा था कि आर्यों के आदि देश के बारे में, आर्यों के आदि देश के तिलक ने आर्यों के आदि देश के बारे में जो मत दिया था वो मत जो है इतिहासकार नहीं मानते हैं। ये भी बात जो है आपको याद रख लेनी है। तो 45 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका डी। और क्वेश्चन नंबर 46 देख लेते हैं। जिस ग्रंथ में पुरुष मेघ या का उल्लेख मिलता है वह है। जिस ग्रंथ में पुरुष मेघ का उल्लेख मिलता है वह हो जाएगा, तो वह कौन सा हो जाएगा? तो कृष्ण यजुर्वेद हो जाएगा, शुक्ल यजुर्वेद हो जाएगा, शतपथ ब्राह्मण हो जाएगा या फिर आपका पंचविश ब्राह्मण हो जाएगा। तो आपको बताना है 46 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। पुरुष मेघ क्या है? ये आपका प्रमुख यज्ञ हो जाएगा, मिलता है ये आपका शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। तो 46 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। 47 क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं। शतपथ ब्राह्मण में उल्लेखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि थे। ऋषि भारद्वाज, ऋषि वशिष्ठ, ऋषि विश्वामित्र या ऋषि गौतम राहुगण। आपको बताना है 47 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो शतपथ ब्राह्मण में जो उल्लेखित राजा थे विदेह माधव से संबंधित ऋषि, ये आपके हो जाएंगे ऋषि गौतम राहुगण। जो ऋषि गौतम राहुगण है ये आपके शतपथ ब्राह्मण में राजा विदेह से संबंधित ऋषि थे। तो 47 का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। और कम समय में बेहतर तैयारी करने के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। हमारे Telegram चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48 देख लेते हैं। उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किन को आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? अंग और मगध को, कौशल और विदेह को, कुरु और पांचाल को या फिर मत्स्य और सूरसेन को। तो 48 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका जो कुरु और पांचाल थे इनको जो है उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था। ठीक है, इतनी बात जो है आपको इससे याद रखनी है। ये जो है धुर, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है हब, जहाँ से हब उसको बोला जाता है जहाँ से जो है सारी चीज़ें निकलती हैं। तो 48 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। और क्वेश्चन नंबर 49 देख लेते हैं। गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था। जो गोत्र शब्द है उसका जो सर्वप्रथम प्रयोग है ये कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपका अथर्ववेद में, ऋग्वेद में, सामवेद में या फिर आपका यजुर्वेद में। आपको बताना है 49 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा। तो गोत्र शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था ये आपका हुआ था ऋग्वेद में। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। और गोत्र शब्द का जो मूल अर्थ है, गोत्र का जो है मूल अर्थ है ये होता है आपका गोष्ठ।
जो आपका गोष्ठ होता है ये आपका मूल शब्द होता है और गोष्ठ से निकला हुआ है गोत्र। गोष्ठ का क्या मतलब होता है? तो गोष्ठ का मतलब होता है समस्त कुल। जो आपका समस्त कुल होता है उसको जो है गोत्र कहा जाता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। और क्वेश्चन नंबर आज का हमारा लास्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पचास। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखतः क्या था? पूर्व वैदिक आर्यों का आपको धर्म बताना है, वो आपका क्या था? भक्ति हो जाएगा, मूर्ति पूजा और यज्ञ हो जाएगा, प्रकृति पूजा और यज्ञ हो जाएगा, या आपका प्रकृति पूजा और भक्ति हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का आपको करेक्ट आंसर बताना है। पूर्व पूर्व वैदिक आर्यों का जो धर्म था वो प्रमुखतः प्रकृति की पूजा था और आपका यज्ञ करना था। ये आपका जो है पूर्व वैदिक आर्यों का जो धर्म था वो हो जाएगा। तो पचास का जो है सी जो है ये करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो आपका बनता ही है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।